आस्मान को छूती उची पहाडी और यहां से दिखता चमबा शहर समेत पूरे क्षेत्र का विहंगम द्रिश्य जी हाँ, कुछ यू नजर आता है चमबा शहर के पास स्थित पर्यटन स्थर जुमहार चमबा से मात्र 20 किलोमेटर दूर स्थित यह स्थान काफी मनोहारी है यहां चलती ठंडी ठंडी बयार, निचले क्षेत्रों की गर्मी से राहत देती है तो वहीं यहां की हरियाली बर्बसी मन को आकरशित कर जाती है चारों तरफ जंगल तथा उची परवत श्रिंखला इस छोटे से टूरिस्ट स्पॉट को खुबसूरत आयाम देती है चमबा से नजदीक होने के कारण चमबा वा आसपास के लोगों के अलावा बाहरी राज्यों से आने वाले सैलानी भी यहां पहुँचते हैं देवदार के उचे दर्खतों के बीच नर्म भास से भरे मैदानों में बैठने का अलग ही आनन्द आता है सर्पीनी सड़क का सफर कर यहां पहुँचकर शांती तथा प्रकृती के आलिगन सी अनुभूती होती है वीकेंड पर यहां काफी संख्या में स्थानिय तथा बाहरी सैलानी पहुँचते हैं फुल मिलाकर यह एक बढ़िया पिकनिक स्पॉट है जो चमबा से काफी नजदीक है यहां के लोग सेव के अलावा राजमा तथा आलू की खेती भी करते हैं यहां आने वाले सैलानी यहां से स्थानिय उत्पाद भी खरीद कर ले जाते हैं जिससे ग्रामीनों को भी घर बैठे आयक्राप्त हो जाती है चमबा से साहिल मरोल के साथ पुनीत शर्मा की रिपोर्ट